नमस्कार, मैं doctor Piyusha Kulshrestha, radiation oncologist, Metro Group of Hospitals. Cervical cancer यानी कि गर्भाशय के मुख का कैंसर, यह महिलाओं में होने वाला सेकंड मोस्ट कॉमन कैंसर है। फर्स्ट नंबर पर ब्रेस्ट कैंसर है। हम अपनी ओपीडी में डेली काफ़ी सारी महिलाएं देखते हैं जो इस कैंसर से पीड़ित हैं। हमसे महिलाएं पूछती हैं कि इस कैंसर से बचाव कैसे किया जाए। तो काफ़ी सारे वीडियोस हम बनाते हैं, उसमें बताते हैं कि जो इसके लिए एक वैक्सीन आया हुआ है, HPV vaccine, और दूसरी चीज़ है इसकी स्क्रीनिंग। जो स्क्रीनिंग पार्ट है इसका, ये काफ़ी सिंपल होता है और जो इंटरनेशनल गाइडलाइंस बताती हैं और हमारी इंडियन गाइडलाइंस भी बताती हैं कि ये 25 साल से शुरू कर देनी चाहिए स्क्रीनिंग और 65 साल तक इसको जारी रखना चाहिए। सो स्क्रीनिंग में एक छोटा सा प्रोसीजर होता है, उसको बोलते हैं पैप स्मीयर। आप अपनी गायनेकोलॉजिस्ट के पास जाइए, वो एक जांच करते हैं। जो सर्विक्स होती है यानी कि जो गर्भाशय का मुख होता है, वहाँ से छोटा सा एक इंस्ट्रूमेंट की मदद से पानी लेते हैं या एक जो भी वहाँ पर मटेरियल है उसको लेके स्लाइड पर लगाते हैं और उसको माइक्रोस्कोप में देखते हैं कि वहाँ की जो सेल्स हैं वो कैसी हैं। सो ये जो टेस्ट है ये दो तरीके से होता है। एक तो हम साइटोलॉजी देखते हैं, दूसरा हम उसमें HPV DNA देख सकते हैं। सो गाइडलाइंस कहती हैं कि हर 3 साल पे हमें ये सिंपल पैप स्मीयर साइटोलॉजी कराना चाहिए और हर 5 साल पे HPV DNA भी साइटोलॉजी के साथ कराना चाहिए, क्योंकि हमने ये भी बताया है आपको कि ये जो HPV virus है ये कैंसर कराता है। जो सर्वाइकल कैंसर है इसका जो मेन कारण है ये HPV virus है और HPV virus के अगेंस्ट तो वैक्सीन आ गया है, ये भी आप सब जानते हैं। सो स्क्रीनिंग में हम HPV virus को भी देखते हैं और ये भी देखते हैं कि अभी जो सर्विक्स है इसमें कोई कैंसर की सेल तो नहीं है या कोई ऐसी सेल्स तो नहीं है जिनमें आगे जाके कैंसर हो सकता है, मतलब कि प्रिकर्सर सेल्स। सो ये स्क्रीनिंग मेथड है। लोग बहुत डरते हैं कि पता नहीं ये पेनफुल होगा या कैसा होगा, तो आपकी नॉलेज के लिए मैं बताती हूँ, ये बिल्कुल पेनफुल नहीं होता, एक सिंपल सा प्रोसीजर है। जैसे बाकी सारे गायनेकोलॉजिकल टेस्ट होते हैं या आपकी जांच होती है, वैसे ही एक सिंपल से ब्रश की मदद से ये वहाँ का फ्लूइड लेते हैं, स्लाइड में लगा के रख लेते हैं या इसकी एक किट आती है उसमें रख लेते हैं। फिर जो पैथोलॉजिस्ट होते हैं इसको चेक कर लेते हैं और रिपोर्ट 1 या 2 दिन में आ जाती है। तो हर 3 साल पे कराना है, ये बहुत ही सिंपल सा प्रोसीजर है और इसमें पता चल जाएगा कि आपकी सर्विक्स कितनी हेल्दी है और कैंसर से पूरा पूरा बचाव इससे हो जाता है। तो मेरी बिल्कुल सलाह है कि आप बिल्कुल ना डरें, 21 साल से लेकर विदेशों में कराते हैं, लेकिन यहाँ 25 साल से लेकर 65 साल तक हर 3 साल पे और हर 5 साल पे आप ये टेस्ट कराएं और सर्विक्स के जो कैंसर से पूरे से पूरा बचाव पाएँ। और 9 से 14 इयर्स तक जो कैंसर के लिए जो वैक्सीन आया है सर्विक्स का, वो भी अपने बच्चों को ज़रूर लगवाएं। और बॉयज़ के लिए भी जो है वो एक HPV 9 करके जो वैक्सीन है वो 9 से 14 इयर्स के लिए बॉयज़ के लिए भी एडवाइस किया गया है, वो भी ज़रूर लगवाएं। Thank you so much.